इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि WhatsApp का जो स्टेटस रहता है उसे हम फेसबुक पर शेयर करने की कोशिश करते हैं, बट वो क्लिक नहीं हो पाता, शेयर नहीं हो पाता है और हमारा ये प्रॉब्लम आती है हमें Share To Facebook. तो लाइक इस इशू को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं ये हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो इसके लिए आपको करना क्या है कि यहाँ से मिनिमाइज ला देना है एंड अपने जो है फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है और फ़ोन की सेटिंग्स में जाने के बाद हमें करना क्या है वो मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर हमें जो है प्राइवेसी प्रोटेक्शन पर जाना पड़ेगा एंड यहाँ पर जो है हमें क्या करना पड़ेगा कि यहाँ से जो है आल परमिशंस खोल लेनी है और यहाँ से आपको क्या करना है कि यहाँ से सारी परमिशंस मिलेगी। सबसे पहले फाइल्स एंड मीडिया की जो है यहाँ से फेसबुक को और WhatsApp को दोनों को अलाउ कर देना होगा आपको, ठीक है। यहाँ पर आपका डिने नहीं रहना चाहिए, ये इस साइड में आना चाहिए जिस साइड में हमारा है। और इसी तरीके से आपको फेसबुक को भी यहाँ से अलाउ कर देना होगा, ठीक है। कोई सी भी यहाँ पर दिक्कत नहीं रहनी चाहिए। जैसे यहाँ पर ये है तो फेसबुक को भी मीडिया से अलाउ कर दीजिए, ठीक है। इसी तरीके से ये आठ दस परमिशंस हैं, जिस जिसमें आपको फेसबुक WhatsApp मिले वहाँ से जाकर आप उसे अलाउ कर दीजिएगा, ठीक है। जैसे माइक्रोफोन हुआ या आप इस तरीके से हुआ, तो फिर उसके बाद आपको क्या करना है कि प्ले स्टोर में जाना है और WhatsApp को जो है यहाँ से अपडेट कर लेना है। उसी के बाद आपको फेसबुक को भी यहाँ से अपडेट कर लेना है, ठीक है। दोनों को यहाँ पर आपको अपडेट कर लेना है। जैसे ही आप अपडेट करेंगे तो आपकी जो प्रॉब्लम होगी फिर वो सॉल्व हो जाएगी। तो ये प्रोसेस रहता है बस इसका। अगर यहाँ पर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।